नमस्कार, New Times में आपका फिर से स्वागत है, मैं हूँ आजिन गुपता, और ये खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नज़ा टालते हैं आज की सुर्की उपर बाजारों में प्रवेश करने वाले अब हर शक्स की होगी कोरोना जाच कदमा में खंधर हो चुके क्वाटर में फंदे से खूलता मिला शव भारती जन्मोर्चा कार्याले के बाहर हुई फाइरिंग के मामले में तूल पकड़ा कदमा बाजार में गोली बारी की घटना में मुख्य आरोपी समें तीन पकड़ाए लोड़ेट पिस्टल बरामद मानगो में पुजारी के साथ मार्पिट की घटना से ब्रहमन समाज में रोष और जुछलाई चौप में ठेले में मिला बुजूर कशव दामात पर हत्याकारो आईए अब खबरों को विसार से देखते हैं कोरोना जांच को लेकर अब प्रशासन जादा सजग हो गया है इस कड़ी में अब बाजारों में प्रवेश करने वाले हर व्यक्ति की कोरोना जांच अनिवारे कर दी गई है प्रशासन अब कोरोना जांच के प्रती जादा सजग दिख रही है बिछले दिनों बाजार के दुकानदारों की जांच करवाई जा रही थी और अब बाजार में प्रवेश करने वाले सभी लोगों की जाच आनिवारी कर दी गई है इसके लिए बाकाइदा बाजार के तमाम एंट्री गेट पर जाच शीविर जिल अप्रशासन द्वारा लगाई गई है जहां बाजार में आने वाले सभी लोगों की कोरोना जाच की जा रही है दंडादिकारी के पतेनिकती भी शिविर में है स्वास्युभा की टीम शिविर में तैनात है जो अब सभी की जाच कर रहे हैं दंडा दिकाजी के नुसार, कोरोणा जैसे संक्रमन बीमारी लगातार शहर में फैल रही है और अब स्थिती ये है कि शैक्रों लोग इससे संक्रमित है इस कारण से ज़्यादा से ज़्यादा लोग की जांच की जा रही है वहीं उन्होंने अनुरोद भी किया है कि जिला प्रशासन द्वारा इस तरह के श्चिवीर के माध्यम से निशुल को कुरोना जाज की जारी है और जादा से जादा लोगों को प्रशासन का सहीव करना होगा कदमा थाना के बीछे खंडार हो चुके क्वाटर के भीतर एक शव मिलने से पूरे शेत्र में संसनी फैल गई है शव फंदे से जूल रहा था और पूरी तरह से डीकंपोज हो चुका था सुबह कुछ स्थानी लोगों ने शव को रसी के सहारे जूलता देख पूलिस को सुचित किया प्रतम द्रश्टिया तो ऐसा लग रहा है कि ये आत्महच्चा का मामला है और ये दो महापुराना है चुकि उस स्थान पर लोगों की आवाजाही नहीं है इसने इतने दूनों तक पता नहीं चल पाया शव पूरी तरह से डीकंपोस्ट हो चुका है और पूलिस के सामने उसकी पहचान करना बहुत बड़ी चुनोती है फिलाल पूलिस लोगों से जानकारी मांग रही है और गुमशुदगी के मामले खंगाले में जुटी है कदमा में हुई गोली बारी की घटना में पूलिस ने भानुमान जी समेट दो आरोपियों को लोड़िट पिस्टल के साथ गिरफतार कर लिया है पिछले दिनों कदमा के एक टाल में गोली चालन की घटना में जीनाप्रेश्ट पूलिस को सफलता मिली है पूलिस ने मुख्य आरोपि भानूल माजी उर्फ जीतन माजी समेट गुरपित सिंग और दीपक बाक को गिरफतार कर लिया है उनके पास से एक लोडल पिस्टल भी प्रामज किया गया है SSP M. Tamilvonan ने बताया कर्मा ठाना की तरे में पाहिरिका गटना के टितनी है जस्तारीक वला गटना रंगडारी के कारण और 15 तारीक वला कटना जो अभीट है उनके किलाफ में कोट में घवाई देने के कारण कारी की तो इस जोनों कटना को हम लोग डिडेक्शन करने है तो और जिरफ्टारी है तो सिटी-एस्पी के लिशाने देश में और डिशाने ने तरतों है ताना परबारी कर्दमा इवंग तीम जटिक किया गया था मानगो बस्टेंड के समीब हनुमान मंदीर के साथ माल पीट की वारदात से ब्रामन समाज और पुजारी काफी आक्रोशित है और वे दोशी पर कड़ी कारवाई की मांग कर रहे हैं सीतारम डेरा थाना अंतरगत मानगो बस्टेंड के समीब हनुमान मंदीर के पुजारी की बीती राद मार्पिट की घटना को लेकर शहर के पुजारी एवंग प्राहमन समाज आक्रोशित है जहां रहेवार को सभी ने अपरादियों की ग्रिफतारी के मांग को लेकर प्रद जुकसलाई चौक में एक ठेले में व्यक्ति का शब बरामत होने से पूरे शेत्र में संसनी फ्रैल गई है सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने शब को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है जुकसलाई चौक बजार से सुमवार सुभा ठेला में पुलिस ने एक शब को बरामत किया बता जा रहा है कि विक्ति का नाम दीना बहरा है और भी तेरा दमात के साथ छगड़ा हुई थी स्थानी लोगों का कहना है कि मारपिट के दौरान दमात ने रोट से मार कर दीना बहरा नमक विक्ति को खैल कर दिया था मुही ठेला से अस्पतार जाने के दौरान जुक्सलाइ चौक बजार के पास इसकी मौत हो गई फिलहाल पुलिस घटना सल पहुँचकर मामले के चार्च में जूट गई है हलांकि खाबर लेके जाने तक मारपिट का कारण अभी तक स्पस्ट नहीं है जमशितपूर में काफी लंबे अरसे के बाद ऐसा दिन आया जब कोरुना से मौत की एक भी खबर नहीं है जबकि 125 नए संक्रमित पाए गए जमशितपूर के लिए रविवार का दिन काफी सुकद रहा जमशितपूर में कोरुना से रविवार को एक भी मौत नहीं हुई काफी अरसे बाद एक ऐसा दिन आया जिस दिन कोरुना से किसी की मौत नहीं हुई अगस से लेकर अब तक कोरोना से लोगों की मौत होती रही थी लेकिन रहीवार को एक भी मौत नहीं होने से लोग काफी खुश है वैसे जमशेतपूर के टीए मेच में सराइकला खरस्वा जिले के आदितपूर के 82 साल के एक भुजूर की मौत हुई जो आदितपूर के रोड नमर 15 के रहने वाले थे वैसे जमशेतपूर में रहीवार को कोरोना के 125 नहीं मरीज मिले और कुल मरीजों की संक्या 11,817 पहुँच गई है दूसी ओर रहीवार को 371 कोरोना मरीजों को ठीक होने के साथ ही 80% recovery rate से जिले में अब तक 9,350 मरीज ठीक हो चुके हैं और active case की संक्या 2,125 है मुखी समाज के बैनर तले बड़ी संक्या में सफाई कर्मियों ने अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया और जोरदार नारे बाजी भी की मुखी समाज के बैनर तले बड़ी संख्या में सफाई कर्मी ने 26 दिनों तक कार्यक किये जाने की मांग बोलेकर प्रदर्शन करते हुए रैली निकाले मुखी समाज के लोगों के अनुसार जिसको प्रबंदन लगातार साथ सफाई के वशेते में कायर करने वाले मुखी समाज के लोगों को 26 दिनों के काम से वन्चित किया जा रहा है साथ ही कईयों को काम से हटाया भी जा रहा है ऐसे में मुकी समाज के लोग विरुजगार होते जा रहे हैं जिस कारण से अब समाज को सबको पर उतर कर प्रदरशन करना पड़ रहा है प्रदरशन कर रहे हैं उन्होंने सभी को 26 दिनों कर रोजगार दे जाने की मांग दोराई है अब लेते हैं छोटा जब्रेक आप कहीं मच जाईएगा ब्रेक के बाद खबरों का दौर जारी रहेगा आप देखते रहे हैं न्यूस टाइम्स झाईएगा है आपर आपर इसकी बार बेखसे प्राइब कर सकते अव्यादा श्यूर्ट पर इंड प्राइब कर दो कर सकते हैं Specialist in all types of fates, cake, cookie, pizza, burger, hot dog, eggless cake, birthday cake, anniversary cake, wedding cake. cream rolls, food cakes, all types of biscuits, marriage anniversary cake and school order specials. Please do visit with your friends and family. . . . झाल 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 झाल